दोस्तों, एक होता है अकेले रहना, और एक होता है, अकेले रहे करके खुश रहना. भले ही हमारी टेकनोलोजी बहुत ही एडवांस हो चुकी हो. हम चंद तक क्यों ना पहुँच गए हो, लेकिन हमारा सब कॉंशियस माइंड उसे रफ्तार से डिवेलप नहीं हो पाया है. उ आज भी अकेले पन को डेंजर का साइन मानता है. साइन्टिस्ट ने एक बार एक एक स्पेरिमेंट किया और उसमें लोगों से पूछा गया कि आप अपने नेगेटिव थौट्स के साथ में 15 मिनट अकेले रहना पसंद करेंगे, या फिर एक बिजली का जटका और क्यारि के जटका को चुना, लोग खुद के साथ 15 मिनट अकेले नहीं रह सकते, जिन विचारों के साथ उन्हें पूरी जिन जिंधी बजूर का जिनद का जुट देता है, उसे वक्त वो ना तो अकेला फुल करता है और ना ही वो कमजोर फील करता है। उसे पता होता है कि इन सब के लिए तो मैं अकेला ही काफी हूँ। और आप ये बात जान लो कि ग्रूप हमेशा फॉलोवर्स का होता है। लीडर अकेला ही रट करता है। शेयर अकेला किसी मजबूरी के कारण नहीं रहता, बलकि वो अपनी 26 अकेला रहता है. इस दुनिया के ज्यादा थाली सक्सेस्फुल लोग, इंट्रोवर्ड है. इंट्रोवर्ड यानि की वो लोग जिन्हें अकेले रहना पसंद होता है, जो लोगों में जाना पसंद नहीं करते हैं. बिल गेट्स, जो की माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर है साथ दिन के लिए बिना किसी टेक्नोलोजी के अपने फ्रेंड्स एंड फैमली से दूर रहकर अकेले रहते हैं, और इसका रीजन वो ये बताते हैं कि इससे उनकी क्रियेटिविटी बढ़ती है. उनके माइंड में नए-नए इतिहा आते हैं, और अपनी लाइफ के कई सारे बड़े-बड़े डिकैन उन्होंने इसी दौरान लिये हैं. और ये सभी लोग किसी मजबूरी की वजह से के लिए नहीं रहते, या अपनी चॉइस अकेले रहते हैं, क्योंकि उन्हें पता होता है कि एक अकेला इंसान कुछ भी कर सकता है. अकेले रहने के चार से फाइदे मैं आपको बताऊंगा. जी हैं, समझने के बाद में आप भी अकेले रहना पसंद करोगे. पहला पॉइंट है बोस्ट क्रियेटिविटी. निकोला टेट जो की एक महान वैग्यानिक रह चुके हैं, जिसकी वज़ए से हमारे घर में इलेक्ट्रिसिटी ए रही है, जिनकी वज़ए से आज हम इतनी गर्मी में एशियाई कूलर की हवा ले रहे हैं, जिन्होंने तीन सौ से भी ज्यादा इंवेंशन किये हैं. उनका कहना ये है कि be alone date is the secret of invention, be alone date is one ideas are port, अकेले रहो, क्योंकि यही वो समय है जहां पर आतिया पनपते हैं, अकेले रहो, क्योंकि यही वो time है जब invention होते हैं. निकोला टेसा जब खोज कर रहे थे, तब उनके पास कोई भी ज्यादा बड़ी टीम नहीं थी. उन्होंने ज्यादा तर जो invention है, वो अकेले रहकर अपनी life में की है. और research बताती है कि, जब आप अकेले होते हैं और कुछ भी नहीं कर रहे होते हो, तब आपके brain के demon यानि की default more network में ज्यादा activity होने लगती है. और इसी network वजह से इनसान creative सोचता है, उसके brain में नए-नए इतियास आते हैं. सराइजक न्यूटन को भी gravity idea तब आया था, जब वो अकेले apple tree के नीचे बैठे, दा, मेरे इस YouTube चैनल पर इतने सारे वीडियो है, इन में से एक भी वीडियो ऐसी नहीं है जो कि मैंने किसी के साथ बैठ कर बनाई हो. सारे वीडियो के idea मुझे अकेले में आये हैं, और सभी वीडियो की script मैंने अकेले बैठ कर ही लिखिये. अगर मेरे साथ कोई है, तो मैं कभी भी कम नहीं कर सकता. मुझे एकांत माहौल चाहिए. क्रिटिव सोचने के लिए second point increased focus जब आप अकेले रहोगे, तो उन सभी लोगों से दूर रहोगे, जो कि आपका ध्यान भटकते हैं. आपका पूरा focus बस एक ही जगह पर रहेगा, आप शाहकर भी भटक नहीं सकती. आज से चार साल पहले जब मैंने अपने यूट्यूब चैनल स्टार्ट की थी, तब मेरी लाइफ में सिर्फ तीन से चार ही फ्रेंड थे, और उनसे भी मेरा मिलना बहुत ही कम होता था. उसे वक्त में ज्यादा टाइम अकेला ही रहता था, और मुझे बहुत अच्छा लग पाया सिर्फ और सिर्फ क्योंकि मैं आइसोलेशन में था. अभी आइसोलेशन क्या होता है? एक होता है अकेले रहना और एक होता है अकेले रहकरके अकेला फुल करना. अकेले फुल करना यानि कीलंस अकेला पन. इसके लिए आपकी लाइफ में एक से दो लोग होने चाहिए कुछ खास लोग जिनसे आप टाइम टू टाइम मिलने अपने दिल की बातें शेयर कर लें और उसके बाद फिर खत्म और एक होता है अकेले रहना यानि की आईसोलेशन जहां पर आपका फोकस क्रेटिविटी एंड प्रोडक्टिविटी नेक्स्ट लेवल पर होती है आईतिहास आते हैं, हम ग्रो करते हैं, अपनी क्षमताओं का पूरा-पूरा इस्तिमाल करते हैं और यही हुआ मेरे साथ जब मैं आईसोलेशन में चला गया हूँ तीसरा सबसे बड़ा फाइदा सेल्फ अवेरनेस आप खुद को जान पाते हो दोस्तों एक बार में खाना खाने के बाद वॉक पर जा रहा था रास्ता काफी लंबा था, आधा रास्ता बीट गया पता भी नहीं चलता, बड़े बड़े रास्ते छोटे पत जाते हैं अगर हम किसी के साथ में होते हैं तो लेकिन जब हम अकेले होते हैं तो वही समय वही रास्ता थोड़ा लंबा लगता है और हम अपने बारे में ज्यादा सोच पाते हैं self-ness के लिए खुद को जानने के लिए अकेले रहना बहुत-बहुत जरूरी है और अगर आपको ये लगता है कि आप self-aware हो आप खुद को बहुत ही अच्छे तरीके से जानते हो तो आप सभी लोग ये बात जान लो कि 5,000 से लोग्द जिनको ये लगता था कि वो self-aware है लेकिन जब उनका self-awareness का test किया गया तो उनमें से सिर्फ 10 से 15 प्रतिशत ऐसे लोग दे जो की self-aware दे जिन्हें अपना patient पता था, जिन्हें अपनी strats बताती, जिन्हें अपनी weakness बताती बाकी लोगों के अंदर सारी चीज हैं लेकिन उन्हें पता कुछ भी नहीं है तो अकेले समय बिताओ और खुद को जानो क्योंकि जो पूरी दुनिया को जानने में लगा रहता है, वो किसी को भी नहीं जान पता लेकिन जो खुद को जान लेता है, वो सभी को जान लेता है नेक्स्ट पॉइंट, यहाँ पर आता है master your emotion यहाँ पर फिर से वही बात आती है कि जो इनसान अपनी emotions को समझ लेता है वो पूरी दुनिया के emotions को समझ लेगा Royal Enfield, Mountanded Maggie और इसी और भी कई सारी company के आपने advertisement जरूर देखे होंगे यह सभी company जब भी add करती है, तो यह कभी भी अपने product बारे में बात नहीं करती है क्योंकि उन्हें पता है कि लोग emotionally ज्यादा connect होते है अब सवाल यहाँ पर यह आता है कि यह जो marketing company है यह लोगों के emotion को समझ कैसे पाते है सिंपल सा तरीका है कि यह लोग पहले खुद की emotion को समझते है उसके बाद यह पूरी दुनिया के emotion को समझ जाते है तो इन future में अगर आपको लोगों को influence करना हो या फिर आपका कुछ भी ऐसा कम हो जहां पर आपको लोगों को emotionally connect करना हो तो आपको खुद के emotion को master करना बहुत जरूरी है और खुद के emotion को समझने के लिए आपको पहले खुद को समझना होगा और खुद को समझने के लिए आपको अकेले रहना ही होगा तो इसलिए अकेले रहे, एकांत में रहे और अपनी पुरी आत्मा एक कम में दल दो, एक दिन, लोग आपसे मिलने को तरस जाएंगे दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, एंड चैनल को सब्सक्राइब करें मैं आपसे मिलूँगा अगले डियो में तब तक के लिए जै हिंद, जै भारत